भैंसरोडगढ़ थाने में ड्यूटी पर तैनात सिपाही द्वारा बंदूक से गोली मारकर आत्महत्या करने के मामले में पुलिस की संवेदनहीनता देखने को मिली। सीसीटीवी फुटेज में घटना पाँच बजकर सत्रह मिनट पर कैद हुई, लेकिन आठ बजे तक मृतक का शव मौके पर पड़ा रहा और थाने में आधा दर्जन श्वान चिल्लाते रहे। इस बीच केवल हेड कांस्टेबल जगदीश प्रसाद और थानाधिकारी मोहर सिंह दिखाई दिए। वे शव के पास गए भी नहीं। जब उप जिला अस्पताल की एंबुलेंस मौके पर पहुँची, तब सिपाहियों ने उसे उठाकर एंबुलेंस में रखा और रावत भाटा लाए। एनडीपीएस एक्ट के दो आरोपी भी थाने में थे। रात दो बजे पहरा ड्यूटी पर आए चेतराम ने सुबह पाँच बजे तक उनकी निगरानी की और आत्महत्या से पहले मुजरिमों के कमरे की कुंडी लगाई। पूरी वारदात सीसीटीवी कैमरे में दर्ज हुई है। कुंडी लगाने के बाद चेतराम कमरे के बाहर टहलते नजर आया। बाद में उसने कमरे में जाकर गोली मार ली। गोली लगने के बाद वह थाने के बरामदे में आया और गिर पड़ा। कुछ देर बाद वहीं दम तोड़ दिया। कांस्टेबल चेतराम की मौत के बाद पुलिसकर्मियों में शोक की लहर दौड़ गई। पुलिसकर्मियों ने शोक जताया। भैंसरोडगढ़ थाने में खाने की मेज बंद रही। पुलिस की नौकरी हमेशा तनाव के माहौल में होती है। इसमें पुलिसकर्मी की लंबी ड्यूटी के घंटे भी शामिल हैं। औसतन बारह घंटे ड्यूटी करना आम बात है। उसके बाद ड्यूटी के दौरान भी माहौल अक्सर नीरस रहता है। किसी एक पॉइंट पर ड्यूटी लगा दी गई तो उसको वहीं रहना है। रूटीन ड्यूटी के अलावा रोज की एक्स्ट्रा ड्यूटी भी शामिल है। इसकी वजह से पुलिसकर्मी मानसिक तनाव में आ जाते हैं। तनाव के कारण हो रही घटनाओं से पुलिसकर्मी में आत्महत्या की प्रवृत्ति बढ़ी है। अल सुबह दुखद घटना हुई है। पुलिस आत्महत्या और दुर्घटना दोनों एंगल पर जाँच कर रही है। परिजनों से भी समझाइश दी जा रही है। परिजनों की मांग से आला अधिकारियों को अवगत करवाया गया है।